नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल विनाई स्टडी के इन में आज हम अंकोसिक का प्रयोग के संबंधित कुछ प्रस्नों को देखेंगे तो चलिए सुरू करते हैं हमें यहां तीन परकार के प्रस्न दीख रहे हैं यह प्रस्न विविन्य प्रतियोगी परिक्षों में पुछे गए हैं या इस तरह के प्रस्नों को पुछने का संभावना है पहला प्रस्न एक से 99 तक लिखने में पांच का प्रयोग कितने बार करना पड़ता है एक से एक हजार तक लिखने में सुन्य का प्रयोग कितने बार करना पड़ता है अगला प्रस्ण है एक से सव तक लिखने में एक कप्रयोग कितने बार करना पड़ता है तो इस तरीका के कुछ प्रस्ण विभिन पड़ते होगी परिख्वाओं में पूछे गए है और ये ऐसे प्रस्ण है जिनको हल करने का कोई तरीका नहीं है आपको अनुमान लगागर ही गिनना पड़ेगा अगर आपको पहले से इन प्रस्णों के बारे में कुछ पता नहीं है तो वहाँ पर बनाना मुश्किल हो जाएगा तो चलिए इनके बारे में जानते हैं दोस्तों आपको यहां एक टेबल दिख रहा है जिसमें एक कॉलम में लिखा गिंती और वहां तक पहुंचने में सुन्या का कितने बार प्रयोग होता है और अन्य अंक जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ का प्रयोग कितने बार होता है इसको यहां पर लिखा गया है तो चलिए देखते हैं एक से नौ तक लिखने में सुन्या का प्रयोग एक बार भी नहीं होता है और अन्य सभी अंक एक अग बार प्रयोग में आते हैं एक से 99 तक लिखने में सुन्य का प्रयोग 9 बार होता है और अन्य अंको का प्रयोग 20 बार होता है इसी तरीका से एक से 999 तक लिखने में सुन्य का प्रयोग 189 बार अन्य अंको का प्रयोग 300 बार होता है एक से 9999 तक लिखने में सुन्य का प्रयोग 2889 बार होता है और अन्य अंकों का प्रयोग 4000 बार होता है इसी तरीका से आप इसका स्क्रीन सॉट लेकर बाकी जितने भी दिखने हैं उसको देख सकते हैं आप समझ पाएंगे लोग अन्य अंकों का प्रयोक से शुरू करते है कहले क्या था एक था मैं और वो एक अंक है उसके बाद है 20 पूंस याने दो आउसके बाद है three तो इसमें जो सुन्य बढ़ रहे हैं उक निस्षित पैटन पड़ रहे हैं और उसके साथ जो एक दो तीन चार पाँच यह भी एक निस्षित पैटन पड़ रहे हैं तो इस तरीके से आपको यह याद करने में बहुत आसान हो जाएगा इधर सुन्य वाले लिस्ट को देखें तो सुन्य नौ उसके बाद एक आठ नौ एक बार आठ है और नौ है दो दो बार आठ है नौ है तीन तीन बार आठ है नौ है चार चार बार आठ है और नौ है इसी तरीके से अगर हम लोग आगे बढ़ें तो हम पाएंगे अब इसी कौन लोग 1 से 10 तक बढ़ा देते हैं तो अंकों का परियोग में सिर्फ परिवर्तन की आएगा सुन्य और 1 में परिवर्तन आएगा एक से 10 तक बढ़ाएं तो जो हमारा अंक है एक एक बार बढ़ गया तो वो दो बार परियोग होने लगा है और सुन्य भी एक बार बढ़ा है तो अब वो एक बार पिरोग होने लगा है लेकिन बाकी जो अंक है पहले जैसे थे उतने बार ही परियोग हो रहे हैं जैसे अन्य अंक कितने बार परियोग हो रहे हैं एक बार एक से सव तक लिखने में एक से निरानवे तक लिखने में सुन्य जहां नौ बार परयोग हो रहा था सुन्य यहां नौ बार परयोग हो रहा है अब सव लिखने में सुन्य दो बार और अधिक आ गया इसलिए आप सुन्य नौ के बजाए कितने बार प्रयोग होगा ग्यारा बार और एक एक बार और बढ़ गया सव में एक बार फिर से आ गया है इसलिए अब ये 21 बार प्रयोग होने लगा है इसी तरीगा से आप इन दोनों लिश्ट को आप पुलना करके देख लीजेगा है स्क्रीन सौट ले लिजेगे अच्छा से अब हम अपने प्रस्णा पर चलते हैं पहला प्रस्णा एक से 99 तक लिखने में पांच का प्रयोग कितने बार करना पड़ता है इसका हल हम लोग जानते हैं जब भी हम कोई संख्याएं लिखते हैं तो वो अपने अंकों को बार बार दोराते जाता है अब एक से नौ तक जब लिखें तो एक, दो, तीन इस तरीका से ये नौ तक लिखाता है और सभी अंक एक अग बार आते हैं और हम 99 तक लिखते हैं तो सभी अंक 20-20 बार आता है सभी अंक 20-20 बार आता है सिवाए सुन्य को सुन्य कितने बार आता है नौ बार और बांकी जो भी अंक है वो 20 बार आता है लेकिन जैसे हम एक से 99 के पाद 100 लिखते हैं तो 100 लिखने पर यहाँ पर एक में एक वृद्धी हो रही है तो अब एक 21 बार आएगा और सुन ये दो बार और बार लोग गया तो इस तरीका से ये 11 बार आएगा और बागी सभी संख्याई कितने बार आएंगे 20 बार एक से 100 तक लिखने में अब 21 बार आएगा सुन ये 11 बार आएगा और बागी सभी संख्याई कितने बार आएंगे 20 बार आएंगे आगे देखते हैं अगला प्रस्ण है एक से एक हजार तक लिखने में सुन ये कप्रियोग कितने बार करते हैं एक से 999 तक लिखने में सुन्य का प्रियोग 189 बार होता है लेकिन जैसे हम 1000 पर पहुंचते हैं तो तीन सुन्य और बढ़ गए तो अब एक से एक हजार तक लिखने में सुन्य 192 बार प्रियोग में आएंगे तो आप वीडियो को बार बार दोरा कर देख लीजिए और इस लिश्ट की इसाब से आप प्रस्न खुद बनाईए और खुद उसका जवाब दीजिए अंतिम प्रस्न है एक से सव तक लिखने में एक कप्रियोग कितने बार करना पड़ता है और इसका जवाब है 21 बार और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला प्रस्न यही है कि एक से सव तक लिखने में एक कप्रियोग कितने बार करना पड़ता है